एक हैरान कर देने वाली खबर आ रही है महाराष्ट्र के पालघर जिले से, जहां लूट के लिए दोस्त ने दोस्त की हत्या कर दी, वो भी महज पंद्रह सौ रुपए के लिए। मीरा भाईंदर वसई Virarpolice आयुक्तालय की क्राइम ब्रांच यूनिट दो की टीम को बड़ी सफलता हासिल हुई है। पुलिस ने मांडवी इलाके में महज पंद्रह सौ रुपए के लिए हुई 21 वर्षीय कमरुद्दीन चौधरी की हत्या की गुत्थी सुलझाने का दावा किया है। इस मामले में क्राइम ब्रांच ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मृतक युवक भंगार का व्यवसाय करता था। घटना के दिन उसके तीन दोस्तों ने लूट के इरादे से उसे परोल गांव के पास बुलाया और फिर उसे बाइक पर बैठाकर भिवंडी ले गए। रात को लौटते वक्त उसी चलती बाइक पर गोली मार दी और शव को सड़क के किनारे फेंक दिया। आरोपियों ने मृतक के एटीएम कार्ड से 1500 निकालकर आपस में बांटकर फरार हो गए। नाला सोपारा पूर्व के वाकन पाड़ा परिसर में रहने वाले कमरुद्दीन चौधरी का भंगार का व्यवसाय था। उसके पड़ोस में रहने वाले 22 वर्षीय मोहम्मद सुफियान शेख, जो चाइनीज का ठेला लगाता था, सुफियान की दुकान पर अक्सर नदीम इकबाल शेख चाइनीज खाने आता था। एक दिन नदीम ने सुफियान से कहा कि मेरे पास एक पिस्टल है और कोई पैसा वाला होगा तो उसको किडनैप करके पैसा लूट कर हम आपस में बांट लेंगे, उसके बाद हम भी पैसे वाले और अमीर हो जाएंगे। सुफियान ने नदीम से कहा कि उसके पड़ोस में कमरुद्दीन चौधरी नाम का उसका दोस्त रहता है, जिसके पास काफी पैसा है। जिसके बाद नदीम और सुफियान ने उसे लूटने की साजिश रची और रविवार के दिन नदीम से नदीम ने उससे कहा कि उसके पापा का भंगार का धंधा है और उसे भंगार बेचना है। और दोपहर को चौधरी ने नदीम, जिसान खान उर्फ सोनू और सुफियान के साथ परोल गांव के पास गया। नदीम ने यहां उससे कहा कि उसके पिता बाहर गए हैं, वह भिवंडी जहां से भंगार लाते हैं वहां चलते हैं। फिर चारों दो बाइक पर भिवंडी गए और इधर-उधर घूमने के बाद शाम को सुफियान, कमरुद्दीन और नदीम एक बाइक से वापस जो है आने लगे, जबकि दूसरी बाइक पर सोनू नाम का शख्स अकेला था। सुफियान बाइक चला रहा था और कमरुद्दीन बीच में बैठा हुआ था। उसके पीछे ठीक नदीम बैठा था। रात के करीब आठ बजे जैसे ही तीनों परोल भिवंडी रोड के धुमाल पाड़ा के पास पहुंचे, तभी नदीम ने चलती बाइक पर ही अपनी पिस्टल निकालकर कमरुद्दीन के सिर पर गोली मार दी, जिससे उसकी मौके पर मौत हो गई। आरोपियों ने उसके शव को सड़क से 50 मीटर दूर स्थित ईंट की भट्टी के पास फेंक दिया और मृतक कमरुद्दीन की जेब से उसका एटीएम कार्ड निकालकर उसके बैंक अकाउंट से पंद्रह सौ रुपये निकालकर आपस में बांट लिए। क्राइम ब्रांच यूनिट दो के पुलिस निरीक्षक साहूराज रनौरे और उनकी टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर सुफियान और सोनू को वाकनपाड़ा से और नदीम को भूसावल से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने आरोपियों के पास से एक पिस्टल, एक मैगजीन और बत्तीस जिंदा कारतूस बरामद किए हैं।
मांडवी पुलिस स्टेशन के हद में पारोल भिवंडी रोड पे एक अज्ञात इसम का आ, कि आ, किसी अज्ञात लोगों ने उसका खून किया है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमें आ, मिलने के बाद मांडवी पुलिस स्टेशन में C R number one sixty six oblique twenty two के तहत 302 का मामला दर्ज हुआ। मामला दर्ज होने के बाद में इमीडिएटली लोकल पुलिस स्टेशन और हमारे क्राइम ब्रांच की टीम इन्वेस्टिगेशन में लग गए। लगने के बाद में हमें पता चला कि जो इसम जिसका खून किया गया था उसका नाम कमरुद्दीन चौधरी है, जो रहने वाला नाला सोपारा का है और जो भंगार व्यवसाय में काम भी करता है। उसके बाद में हमारे गोपनीय सूत्रों से पता चला कि कमरुद्दीन चौधरी किसी दोस्त के साथ में भिवंडी किसी काम से गया था। वो पता करने के बाद में हमारी यूनिट टू के सभी ऑफिसर्स और टीम ने मोहम्मद सुफियान जाकिर हुसैन शेख को हमने ताबे में लिया और उसके बाद उसके पूछताछ में हमें पता चला कि सुफियान ने उसके साथ में उसके दो साथीदारों ने एक गावटी पिस्टल से जो मयत है कमरुद्दीन के उसके ऊपर दो राउंड फायर करके उसकी, उसका खून किया था। इतनी इन्फॉर्मेशन मिली। उसी में हमने सुफियान को ताबे में लिया और उसके साथ में जो दो लोग थे उसमें से सोनू जावेद खान को हमने पहले ताबे में लिया और उन दोनों के पूछताछ में पता चला कि ये जो नदीम शेख है ये ट्रेन से बिहार की तरफ जा रहा था। तो इमीडिएटली हमारे टीम ने वहाँ के रेलवे पुलिस से कांटेक्ट करके भुसावल रेलवे स्टेशन से वहाँ से उसको हमने गिरफ्तार कर लिया। इसी इम्पोर्टेंट ऑफेंस में हमने तीनों आरोपियों को 48 आवर्स के अंदर हमने गिरफ्तार किया है और साथ ही उनका जो वेपन जो इस गुने में इस्तेमाल हुआ था, जो गावटी पिस्टल है, उसको भी रिकवर किया है। करीबन 36 राउंड हमने बरामद किए हैं। साथ ही साथ जो मोटरसाइकिल जो गुने में इस्तेमाल की गई थी उसको भी हमने।